हेलो एवरीवन, पिछली क्लास में हमने बियर लैम्बर्ट नियम और अणु में पाए जाने वाले विभिन्न ऊर्जा स्तरों के बारे में अध्ययन किया था। आज हम उसी UV-Visible spectroscopy यानी कि पराबैंगनी दृश्य स्पेक्ट्रोस्कोपी को आगे बढ़ाते हैं। दृश्य पराबैंगनी स्पेक्ट्रोस्कोपी का जो सिद्धांत है वो आपका बियर लैम्बर्ट नियम पर काम करता है, जिसका गणितीय फॉर्मूला ए बराबर एप्सिलॉन सी एल होता है, जहाँ सी यौगिक के विलयन की सांद्रता है, एल प्रकाश पथ के द्वारा तय की गई दूरी और <clears throat> ए आपका अवशोषणांक या प्रकाशिक घनत्व कहलाता है। वहाँ पर अपनों ने पढ़ा था कि अणु में इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा स्तर, कंपन ऊर्जा स्तर एवं घूर्णन ऊर्जा स्तर होते हैं। किस प्रकार की लाइट या प्रकाश या विकिरण अणु को दिया जाएगा उसके हिसाब से उनमें संक्रमण होता है। ठीक है, तो सबसे पहले अपन पढ़ेंगे यहाँ पे पराबैंगनी एवं दृश्य स्पेक्ट्रोस्कोपी। तो कल अपनों ने वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि पराबैंगनी एवं दृश्य स्पेक्ट्रोस्कोपी को इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम भी कहा जाता है, क्योंकि पराबैंगनी एवं दृश्य क्षेत्र की विकिरण को अवशोषित करके यौगिक या अणु में इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा स्तर में संक्रमण होता है। मतलब जब कोई अणु या यौगिक ऐसे विकिरण का अवशोषण करे जिसकी वजह से उनमें इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा स्तर में संक्रमण होता हो, तो प्राप्त स्पेक्ट्रम को इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम कहते हैं। और यह जो स्पेक्ट्रम प्राप्त जो होता है वह विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के पराबैंगनी एवं दृश्य क्षेत्र में बनते हैं, इसलिए इसे पराबैंगनी एवं दृश्य स्पेक्ट्रोस्कोपी भी कहा जाता है। इन द सेंस कि दृश्य एवं पराबैंगनी क्षेत्र की लाइट को एब्जॉर्ब करके यौगिक या अणु में इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा स्तर में संक्रमण होता है। इस वजह से पराबैंगनी एवं दृश्य स्पेक्ट्रोस्कोपी को इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम भी कहा जाता है या इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी भी कहते हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ कि किसी भी यौगिक या अणु की स्पेक्ट्रोस्कोपी का अध्ययन करने के लिए सबसे पहले उसका विलयन बनाया जाता है। तो यहाँ पे अपने को कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है कि इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी या पराबैंगनी दृश्य स्पेक्ट्रोस्कोपी में यौगिक या अणु का विलयन बनाने के लिए उस विलायक का उपयोग किया जाएगा जो विलायक दृश्य एवं पराबैंगनी क्षेत्र की लाइट का अवशोषण नहीं करता हो। ठीक है ना, तो मतलब विलायक ऐसा होना चाहिए जो इस रेंज, इस परास की लाइट का अवशोषण नहीं करता हो, ऐसे विलायक का अपने को उपयोग करना है।
दूसरी कोई भी स्पेक्ट्रोस्कोपी पढ़ेंगे वहाँ पे अपन को ध्यान रखना है कि विलायक ऐसा होना चाहिए जो उस रेंज की लाइट को अवशोषण नहीं करता हो। जैसे कि UV-Visible spectroscopy की जो रेंज है वो है आपका 100 से 800 नैनोमीटर के मध्य में, मतलब 100 से 800 नैनोमीटर की जो लाइट है वो आपकी किस रेंज में आती है, पराबैंगनी एवं दृश्य स्पेक्ट्रोस्कोपी क्षेत्र में आती है। ठीक है, तो ऐसे विलायक को लेना है अपने को, ऐसे विलायक में घोलना है यौगिक या विलयन को जो पराबैंगनी दृश्य क्षेत्र मतलब 200 से 800, लगभग 200 नैनोमीटर से 800 नैनोमीटर की विद्युत चुंबकीय विकिरण का अवशोषण नहीं करता हो, ऐसे विलायक को अपने को लेना है। तो सामान्य रूप से यौगिक का विलयन बनाने के लिए दृश्य पराबैंगनी स्पेक्ट्रोस्कोपी में विलयन बनाने के लिए विलायक के रूप में 95% अल्कोहल का उपयोग किया जाता है। मतलब 95% अल्कोहल मतलब एथिल अल्कोहल का उपयोग करते हैं। ठीक है, 95% अल्कोहल का उपयोग किया जाता है जो UV-Visible spectroscopy में विलायक के रूप में काम में लिया जाता है और यह UV-Visible लाइट को एब्जॉर्ब नहीं करता है। इसके अलावा जल एवं हेक्सेन का भी उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखें विलायक के रूप में 95% अल्कोहल, जल या हेक्सेन। सेकेंड चीज़ है स्रोत। अब किसी भी स्पेक्ट्रोस्कोपी का अध्ययन करने के लिए हमें स्रोत की आवश्यकता होती है। स्रोत का मतलब ये है, सोर्स का मतलब ये है कि पराबैंगनी एवं दृश्य क्षेत्र की लाइट विकिरण की हमको आवश्यकता पड़ती है। उस आवश्यकता की पूर्ति के लिए हमें सोर्स की आवश्यकता पड़ती है कि किस सोर्स के माध्यम से हमें पराबैंगनी एवं दृश्य या विजिबल लाइट हमें प्राप्त होगी और उसी विजिबल एवं यूवी लाइट को हम यौगिक के विलयन में प्रवाहित करते हैं और यौगिक का विलयन है वो उस लाइट में से कुछ विकिरणों को अवशोषित कर लेता है। ठीक है, तो पराबैंगनी क्षेत्र के लिए स्रोत के रूप में अपन काम लेते हैं हाइड्रोजन विसर्जन लैंप। तो हाइड्रोजन विसर्जन लैंप से हमें पराबैंगनी क्षेत्र की विद्युत चुंबकीय विकिरण प्राप्त होगी और दृश्य क्षेत्र के लिए अपन यूज़ करेंगे टंगस्टन फिलामेंट तंतु। टंगस्टन तंतु लैंप का उपयोग किया जाता है जिससे दृश्य क्षेत्र की लाइट हमें प्राप्त होगी और उस लाइट को हम यौगिक के विलयन में प्रवाहित करवाएँगे। ठीक है, कोष्टिका। अब कोष्टिका का मतलब क्या है? कोष्टिका वह चीज़ होती है जिसमें जिस यौगिक या अणु का हमें अध्ययन करना है उस अणु के विलयन का, उसके विलयन को उस पात्र में, जिस पात्र में रखा जाता है उसे हम कोष्टिका कहते हैं, जिसको हम सैंपल ट्यूब कहते हैं। तो सैंपल ट्यूब भी उस वस्तु की बनी होनी चाहिए जो UV-Visible लाइट को अवशोषित नहीं करती हो, ठीक है ना। तो UV-Visible लाइट को अवशोषित नहीं करती हो ऐसे पात्र में उस विलयन को रखा जाएगा जिसका इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम हमें प्राप्त करना होता है। तो इस स्पेक्ट्रोस्कोपी में कोष्टिका भी उसी बनी होगी जो पराबैंगनी एवं दृश्य क्षेत्र की लाइट को एब्जॉर्ब नहीं करती हो। तो पराबैंगनी क्षेत्र के लिए हम क्वार्ट्स की बनी कोष्टिका का उपयोग करेंगे, क्वार्ट्स की बनी कोष्टिका का उपयोग करते हैं, जबकि विजिबल के लिए हम कांच की बनी कोष्टिका का उपयोग करेंगे। तो ध्यान रखा कि कांच की जो पट्टिका है वो विजिबल क्षेत्र के लिए और पराबैंगनी स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए क्वार्ट्स की पट्टिका काम में लेंगे, कोष्टिका काम में ली जाती है, क्योंकि कांच है वो यूवी लाइट को अवशोषित कर लेता है जबकि दृश्य क्षेत्र की लाइट को एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है। तो ये अपन पढ़ रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए जो स्पेक्ट्रोस्कोप, जो प्रकाश मापी काम में ली जाती है, उसमें विलयन कौन, विलयन बनाने के लिए विलायक के रूप में 95% अल्कोहल, जल या हेक्सेन लेते हैं। स्रोत के रूप में पराबैंगनी क्षेत्र के लिए हम काम में लेंगे हाइड्रोजन विसर्जन लैंप, पर दृश्य क्षेत्र के लिए अपन काम लेंगे टंगस्टन तंतु लैंप, और कोष्टिका जो पराबैंगनी क्षेत्र के लिए जो बनी होगी वो होगी आपकी क्वार्ट्स की बनी होती है, जबकि दृश्य क्षेत्र के लिए हम जो कोष्टिका लेंगे वो कांच की बनी हुई होती है। फिर आगे हम चर्चा करते हैं कि पराबैंगनी क्षेत्र में जो 200 नैनोमीटर की जो नीचे का जो क्षेत्र होता है उसमें जो वायु है, वायु वो बाधा का काम करती है, वायु बाधा उत्पन्न करती है, क्योंकि वायु में उपस्थित ऑक्सीजन गैस 200 नैनोमीटर एवं उसके नीचे के क्षेत्र में अवशोषण करती है, ठीक है ना। तो ऑक्सीजन अगर उस स्पेक्ट्रोस्कोप में या प्रकाश मापी में प्रेजेंट होगी, उपस्थित होगी, तो ऑक्सीजन भी यूवी लाइट को एब्जॉर्ब करके कुछ अवशोषण स्पेक्ट्रम, कुछ बैंड दे देगी, जिसकी वजह से हमें किसी भी अणु या यौगिक की अध्ययन करने में मुश्किलें उत्पन्न हो सकती है, बाधा उत्पन्न हो सकती है। तो 200 नैनोमीटर के नीचे का क्षेत्र ऑक्सीजन अवशोषित कर लेती है, तो उस ऑक्सीजन को दूर करने के लिए हम नाइट्रोजन गैस का प्रवाह करते हैं, और क्योंकि नाइट्रोजन गैस है वो 150 नैनोमीटर से नीचे के क्षेत्र में अवशोषण करती है, तो ऑक्सीजन की बाधा को दूर किसके द्वारा किया जाता है? नाइट्रोजन गैस प्रवाहित करके। अतः 200 नैनोमीटर के नीचे के क्षेत्र को हम निर्वात पराबैंगनी क्षेत्र कहेंगे। क्यों? क्योंकि 200 नैनोमीटर के नीचे के क्षेत्र में ऑक्सीजन अवशोषित, यूवी लाइट को एब्जॉर्ब करती है, अवशोषित करती है, तो उस कमी को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं? नाइट्रोजन गैस को प्रवाहित करके ऑक्सीजन को उस वातावरण से हटा देते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ रही है यहाँ पे, लैम्बडा मैक्स, लैम्बडा अधिकतम। तो लैम्बडा अधिकतम की क्या परिभाषा है? वह तरंग दैर्ध्य जिस पर यौगिक का अवशोषणांक मतलब कैपिटल ए अधिकतम होता है, उसे अधिकतम अवशोषण की संगत तरंग दैर्ध्य लैम्बडा मैक्स कहलाती है। मतलब वह तरंग दैर्ध्य जिस पर किसी भी यौगिक का अवशोषणांक अधिकतम होता है, तो उस अधिकतम अवशोषणांक के संगत जो तरंग दैर्ध्य आती है उस तरंग दैर्ध्य को अपन क्या कहते हैं? लैम्बडा मैक्स कहा जाता है। जो किसी भी यौगिक के लिए एक अभिलाक्षणिक गुणधर्म होता है। तो यहाँ पे UV-Visible spectroscopy का जो स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है उसका मैंने एक छोटा सा डायग्राम बनाया है, जिसमें यहाँ पे अवशोषणांक कैपिटल ए लिखा हुआ है और यहाँ पे तरंग दैर्ध्य के बीच में ग्राफ होता है और ग्राफ अपने को वी शेप में, उल्टा यू शेप में या वी शेप में अपने को प्राप्त होता है। तो धीरे धीरे अवशोषणांक बढ़ता है, एक समय के बाद अवशोषणांक के बाद वो धीरे धीरे घटता है। तो वह तरंग दैर्ध्य जिस पर अवशोषणांक मैक्सिमम होता है, तो मैक्सिमम अवशोषणांक के संगत जो तरंग दैर्ध्य है उस तरंग दैर्ध्य को अपन क्या कहते हैं? लैम्बडा मैक्स, जो किसी भी यौगिक के लिए अधिकतम, किसी भी यौगिक के लिए अभिलाक्षणिक गुणधर्म होता है। तो आज अपनों ने पढ़ा UV-Visible spectroscopy के प्रकाश मापी के बारे में कि विलयन के लिए विलायक कौन सा लिया जाएगा। विलायक 95% अल्कोहल, जल या हेक्सेन काम में लिया जाता है। पराबैंगनी दृश्य स्पेक्ट्रोस्कोपी स्रोत के लिए हम क्या लेंगे? पराबैंगनी क्षेत्र के लिए हम काम में लेते हैं हाइड्रोजन विसर्जन तंतु लैंप, और विदृश्य क्षेत्र के लिए अपन काम में लेंगे टंगस्टन तंतु फिलामेंट। कोष्टिका जिसमें विलयन या यौगिक के विलयन को रखा जाता है वह पराबैंगनी क्षेत्र के लिए क्वार्ट्ज की बनी होती है और दृश्य क्षेत्र के लिए कांच की बनी हुई होती है। ठीक है, फिर 200 नैनोमीटर के नीचे का जो क्षेत्र है वह क्षेत्र निर्वात पराबैंगनी क्षेत्र कहलाता है, क्योंकि नीचे के क्षेत्र में 200 से नीचे के क्षेत्र में वायु है, ऑक्सीजन है, वो बाधा उत्पन्न करती है। उस कमी को दूर करने के लिए हम उसमें नाइट्रोजन गैस प्रवाहित करके उसके वातावरण को निर्वात किया जाता है। उसके बाद अपन ने पढ़ा लैम्बडा मैक्स, अधिकतम अवशोषण की तरंग दैर्ध्य, जहाँ पे अवशोषणांक अधिकतम होता है, जो किसी भी यौगिक के लिए अभिलाक्षणिक गुणधर्म होता है। दूसरी चीज़, UV-Visible spectroscopy को इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम भी कहा जाता है, इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो संक्रमण होता है वो एक इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा स्तर से दूसरे इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा स्तर में होता है। ठीक है, और इसकी जो परास है वो 100 नैनोमीटर से 800 नैनोमीटर के मध्य में होती है, जिन्हें हम अगर एंगस्ट्रॉम में लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं 1000 एंगस्ट्रॉम से 8000 एंगस्ट्रॉम के बीच में होता है। तो आपको ये परास आपको ध्यान रखनी है कि UV-Visible spectroscopy का परास नैनोमीटर में कितना होता है एंड एंगस्ट्रॉम में कितना होता है। Thanks.